दंदार उत्तराखंड एक्स्प्रेस आप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ शीनम शर्मा उत्तराखंड में बारिश का दौर शुरू हो गया है और बारिश के दौर के बीच कुमाओं के सभी जिलों के लिए आज तेज बारिश का अलर्ड जारी कर दिया गया है मैं अलर्ड के बाद कुमाओं के छे जिलों में सभी स्कूल, कॉलेज और आगन बारी केंद्रों को बंद रखा गया है कुमाओं में बारिश की बज़े से कई जोगों पर नुक्सान हुआ है कई स़र के बंध है उने खूलने का काप जारी है और इसके साथी नदिया और बशाती नाले भी उफान बने कुमाओं में आज भी तेज बारिश को लेकर अलर्ड जारी क्या गया है लगतार प्रशासन की तरफ से भी एडवाईजरी जारी की जा रही है कि सतर्क रहा जाए बहुत जरूरी हो तब ही घरों से बहार निकला जाए शालेंदर नेगी हलदवानी से हमारी सायोगी जाधा जानकारी के साथ जुड़ गए है चैलेंदर किस तरह से इहतियात बढ़ते जा रहे है क्योंकि जब भी मौनसून आता है जब भी बारिश होती है और तेज बारिश होती है तो आपदा का खत्रा बढ़ जाता है पहाड़ों पर अभी कैसा है वहाँ पर मौसम और किस तरह से इहतियात बढ़ते जा रहे है बारिश का सिलसला जारी है जिसके करण सौ से ज्यादा सड़कें कुमाओं में बंद हो चली है और जो मौसम विभाग का अलेट है उसी को देखते हुए जो च्छे के च्छे डीयम है उन्होंने यह फैसला लिया है कि जितने भी आगनबाडी केंद्रों और स्कूल है उनको बं पसीबत बंचुका है नेशनल हाइवेज पांच नेशनल हाइवेज बंद हो चुके हैं जिसमें अलमोडा से हल्दवानी को जोडने वाला नेशनल हाइवे उसके अलबा पितोरगड चंपावत को जोडने वाला जो नेशनल हाइवे टनकपुर से जुड़ता है वो स्वाला जिनों की बागेश्वर की बात करें या अलमोडा की बात करें तो इन सभी जो पाँच के पाँच पहाड़ी जिने हैं कुमाओ के वहाँ पर स्टेट हाइवे और डिस्टिक हाइवेस की तो आप पूछिए मद जो ग्रामिड सडके हैं प्रदान मंतरी ग्रामिड सडक योजना के तहुती हैं उनका तो बहुत बुरा हाल है बहाँ पर जेसी बीस तैनात की गई हैं लेकिन जेसी बीस बीस भी काम नहीं कर पा रही है पोकलेंड मशीने तेनाद की गई हैं वो भी काम नहीं कर पा रही है क्योंकि लगातार बारिश हो रही है और इन मशीनों को काम करने में वहाँ पर दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है प्रशासन की यही अपील है मुक्यमंत्री बुशकर सिंघ धामी की यही अपील है लोगों से की आप जो है नदी नालों से दूर रहे है क्योंकि नदी नाले उफान पर है पूरी तरीके से शारदा है टनकपूर में वो पूरी तरीके से उपान पर है दो लाग क्यूसक से ज़्यादा पानी जो है वो शारदा नदी से छोड़ा गया है गौला नदी से 45,000 क्यूसक पानी छोड़ दिया गया है इसी तरीके से जो कोसी नदी है उससे भी 25,000 क्यूसक पानी छोड़ा गय जिससे निचले इलाकों में बाल का खत्रा फैदा हो गया है वहीं अगर उधम सिंग नगर जो मैदानी चिला है वहाँ की इस्तिती वहाँ पर जल भराओ देखने को मिल रहा है विशेस्त तोर पर जो सितार गंज का इलाका है रुद्रपुर का इलाका है जो उसके निचले इल हुआ है क्योंकि लोग अपने घरों से नहीं निकल पा रहे हैं पहाड़ों में सब्जियां महंगी हो गई है क्योंकि जो नैशनल हाइवे और स्टेट हाइवे बंद हैं उसके करण अलमोडा पितोरागर बागेश्वर यहाँ ज्यादातर सब्जियां मैदान से मैदान की मं है क्रिशी मंडी है वहाँ से पहुंसती है तो लोगों को वहाँ पर भी जो सब्जियों की सप्लाई है वो भी प्रभावित हुई है वहाँ पर लोगों को महंगी सब्जिया मिल रही है तो हर तरह से जंजीवन इस बारिश ने प्रभावित कर दिया आप लोग यह उमीद कर रही है और पर्शासन भी जो लगातार मुस्ताहिद है चाहे हो नदी नालों के किनारे हैं या फिर जो कलोनिया है जहां पर जल भराओ के इस्तिधी है जो मेन शड़के हैं जहां पर जल भराओ के इस्तिधी है special forces बनाई गई है नगर निगम नगर पालिका की तरफ से जो की quick response team है वो वहाँ पर पहुँच रही है जहां पर भी जलवराओ है उन्हें खोलने की कोशिश की जा रही है लेकिन इसके बावजूद जो है आपने विस्तार से जानकारी दी आगे बढ़ते हैं उतरकाशी से बड़ी ख़बर है यहाँ पर गंगोत्री या मुनोत्री नैशनल हाईवे बंद हो गये हैं पहाडी से भारी मलबा आने के वजह से दोनों हाईवे बंद हुए है नहीं सुबह से ही यात्री फसे हुए नजर प्रशासर की चीन हाईवे को खोलने में जुची हुए गये और दोनों ही हाईवे पर सुबह से यात्री फसे हुए नजर आये थे गंगोत्री या मुनोत्री नैशनल हाईवे बंद हो गया है पहाडी से मलबा आने की वजह से दोनों हाईवे बंद हो गये है रामनगर के मोह पान में आब हल्दवानी रोड पर चकलूवा के पास बना कलमठ भी तूट गया है। जिसके विजह से अब रावनगर का हल्दवानी से संपर्ख कट गया है और बारिश ये मुसीबत लेकर आई। तड़क का अधा हिस्सा फूटा हुआ नजर आ रहा है। पितौरागर में लगातार हो रही तेज बारिश के कारण नदियां उफान पर है। भारत नेपाल को बाटने वाली काली नदी चेतावनी का स्थर पार कर चुकी है। मेराम गंगा भी चेतावनी के स्थर से उपर वह रखी है। नदियों के बढ़ते जलसर को देखते हुए प्रशासन ने अलर्ट जारी किया हुआ है। हरिद्वार से कानपुर तो जाने वाली उत्तराखन गंग नहर को बंद कर दिया गया है। पहाडों पर लगातार खुड़की बारिश की चलते गंगा नदी में सिल्ट बहकर आ रहा है। जिसके वज़े से धीम गोड़ा बैराज से यूपी सिंचाइल विपफाग ने गंग नहर का पानी रोक दिया है। बैराज और चैनल गेट पर सिल्ट जमा होने की वज़े से ये दिक्कते आ रही है। दियातन तोर पर यूपी सिंचाइल विपफाग की ओर से ये कदम उठाया गया। हर दिन गुजरते हैं, हर दिन आवा जाही करते हैं, वहीं महिलाएं घास का बोज लेकर जंगलों से वापस घरों को लौट रही है। तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से लोग जान जोकी में डाल कर सफर करने को मजबूर हो चुके हैं। दिगर चार सालों से हमारा बुरों कोट गजेरा जो है कि हर साल तूरते जा रहा है और यहां पर हर बार रोज विलाफ होती जा रही है। सासन पर सासन से कई बार गुहार लगात चुके हैं और पीड़ वर्डी विभाकों कई बार कहें चुके हैं कि यहां पर बैली बीजपूल होना चीए था। मौसर विभाक के रेजर लट के बीच सच्चिव आपदा प्रबंधन ने स्टेट डिजास्टर कंट्रोल रूम पहुंच कर वीडियो कानफरेंसिंग की और सभी जिला आपदा प्रबंधन रधिकारियों से अप्रेप लिया सच्चिव ने नेशनल हाइवे स्टेट हाइवे के साथ ग्रामीन सडकों को लेकर की निर्देश दिये जो मार्क बंध है उन्हें जल्द खुलवाने के लिए आदेश दिये अलगनंदा समेत नदियों के जलस्तर को लेकर जीजी एमो से जानकारी ली सचेव ने निर्देश दिये कि आपना प्रभावितों को राहत राशी देने में देनी नहों 15 जूल से लेकर अभी तक बांटी गई राहत राशी और लंबित मामलों की रिपोर्ट भी मांगी गई है माइनर कहीं पे कोई मलबा जाधा आ गया यह कहीं बादल पढ़ गया तो मलबा आ गया तो उस पर भी हम लोग काम करते रहते हैं तो हमारी टीमें जो हैं जनपत स्तर पे पूरी तरह मुस्ताइदी से काम कर रही हैं जो नोन जगहें हैं जो इंपॉर्टेंट रोड से हैं उनमें हम लोग अलग अलग जगह पे मशीन डेपलॉय करते हैं इस बार भी हम लोग ने किया हुआ है कि पब्लिक को सुविधा कम हो रावत विरिंद रावत के साथ बारावाली पहुंचों और तूटे हुए तटबंद का जैसा लिया हरी श्रावत ने कहा कि इस बार बारिश को लेकर जो खब्रसाब में आ रहे हैं उससों देखते हुए सरकार को रहत बच्चाव के कारियों में तेजी लानी चाहिए पानी के बरशाद की भवश्वानिया की जा रही है तो उससे तो लग रहा है कि खानपूर और लक्षर के लोगों के लिए और बहुत बड़े चेत्र में गंगा के किनारे लोगों के लिए जीवन कठिन हो जाएगा मैं बहुत चिंती तुम इस बात से और मैं प्रशादसन से और राजसरकार से आगरो करना चाहता हूं कि अब भी कुछ नहीं बीता है यहां कम से कम ठोकरें तो बना दें हर इद्वार में देरादून से अम्रोहा जा रही एक कार में आग लग गई और देखते ही देखते कार आग का गोला पन गई कार सवार ने किसी तरह अपनी जान बचाई घटना नजीवाबाद नेशनल हाइवे की है मौके पर पहुँचे फार बिगेट की चीम ने आग पर काबू पाया आग की वजह से हाईवे पर दोनों तरफ चाप लग गया तो हाईवे पर कार में आग लग गई देहरदून से अम रोहा ये कार जा रही थी जब हद से कशिकार हुई और आसपास जब भीड को भी आप देख सकते हैं बाद में फार बिगेट की चीम मौके पर पहुँची और आग पर काबू पाया गया खबर रिशीकेश से हैं लक्षमें ढूला थानक्षेतर के में एक रिजॉर्ट में अवैद रूप से चल रही डांस और शराप पार्टी पर पुलिस ने चापे मारी की पौड़ी पुलिस ने रिजॉर्ट मैनेजर संचालक समें पांच पर मुकदमा दर्ज किया अरतिस लोगों को गिरफतार किया गया है 26 लड़कों के खिलाब पुलिस अक्ट में करवाई की गई है पुलिस को सुचना मिली थी कि पांव व्यू रिजॉर्ट जोग्यना में कुछ लोग होड़क बचा रहे हैं प्रभारी ये रिक्षक फोर्स के साथ पहुचे और रिजॉर्ट में कुछ लोग शरापे कर उंची आवाज में डीजे बचा कर होड़क बाजी कर रहे थे और व प्रवारों ने मंगलौ और क्षेत्र में फ्लाग मार्च निकाला और सभी सिम्र्थान करने की अपील की है इस मौके पर कई धाना क्षेत्रों के सेच्चों भी यहां पर मौजोद रहे हैं और अभी पूरे एरिया डॉमिनेशन की कारवाई के दौरान उनके दौरा मर्यादापूर्ण एवं अनुसासन में रहते हुए एरिया डॉमिनेशन की कारवाई को अंजाम देने के लिए निर्देशित किया गया मौख्य मंत्रे पुषकर सिंग धावी निर्विवार को पीपल कोटी में बज़ुद्विनात उप्चुनाव का प्रचार किया और बीजेपी उमीदवार राजजिंद्र भंडारी के लिए जनता से वोट के अप्रिल की, सीम धामी ने कहा कि पियम मोदी का उतराखन से खास लगाव है, साथी कहा कि सड़कों का तेजी से निर्माण हो रहा है, जिससे चारथाम की यातरासार कुई, कॉंग्रस पर भी सीम नुशान असाथ है. जोड़ने को जोड़ने वाली सड़कों का निर्माण हो रहा है, ऐसे अनेक काम आज इस चेत्र में हो रहे है, इसके साथ साथ जोसी मट के पुनर विकास के में, मास्टर प्लान के तहथ 1658 करोड रुपे की रिकवरी और रीकस्ट्रक्शन योजना को भी भारत सरकार ने, आ जोड़ने को पेश्वर में जनसभा के, जिसके साथ ही पोकरी में भी सीमधामी जनसभा को संबूर्धित करेंगे, और बीज़ेपी उमीदवार राजेंदर भंडारी के लिए वोट मांगेंगे, दस जोलाई को उप्चुनाव की वोटिंग होने है, और अगली खबर चमोल जिन्दावाद, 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 जिन्दावा मैंने कहा बीपक से बहुत बचकाना है नादान है और जो हमारी नेता प्रतिपक्स है उनको ग्यान वास्तों में नहीं है मैं तो समझता था तो बहुत विद्वान है पर उन्होंने एक चीज पकड़ी है हिट एंड रन मारो और भागो कुछ भी गलत बात कह जाओ और उसके बाद सुनने के लिए तियार ही न रहो बद्रिनात की दोरे के बाद क्याबिनेट मंतरी गरे जोशी भी श्रीनगर पहुँचे जोशी मट भूधन साव पर मंतरी ने कहा कि भूधन साव कोई मुद्दा नहीं है इसलिए बद्रिनात विदान सभा उप्चुनाव में इसका फर्क भी नहीं पड़ेगा मंतरी ने कहा कि लोग यहां के लोग विकास चाते हैं जो बीजेपी करेगी बद्रिनात क्षेतर में भी किसानों को सरकार की योचना का फादा पहुचा है लोगतबा चुनाव जीतने के बाद पहली बार केंद्री मंतरी अलजे टम्टा बागेश्वर पहुचे कारकरताओं ने केंद्री मंतरी का भवे स्वाक्त किया केंद्री मंत्री अलजे टम्टा में बागेश्वर और कपकोट में मत्ता अभी नंदन समरूमी जिरता का धन्यवाद और अभार चताया मंत्री ने सर्वस्रेश्ट बूतों के अधक्षों को समालिन भी किया है रूदर प्रयाग में ट्रांसफर को लेकर राज के प्रात्मेक शिक्षक सग ने दाराजगी जताई है मोकेविकास अधिकारी के ऑफस में नाने बाजी कर विरोट जताया गया टीचर्स कारोप है कि सीडियों के अधक्षता में बनी समीती के मनमाने तरीके से ट्रांसफर किये जा रहे है प्रदेश में तीन नए कानूनों को लागू करने के लिए पुलिस ने पहले से ही काफी तयारी कर ली थी अब नए कानूनों को देखते हुए नए विशेशग्यों की जरूरत महसूस की जा रही है जिसके लिए पुलिस को 311 विशेशग्यों की दरकार है प्रदेश में तीन नए कानूनों को सही से धरातल पर उतारने के लिए पुलिस विभाग ने शाशन से 311 पदों की मांग की है इन में फॉरंसिक विशेशग्य, साइबर विशेशग्य और ड्राफ्समैन के साथ विधिक सलाकार के पश शामिल है पुलिस नए कानून के तहट FIR दर्श करने लगी है लेकिन पुलिस के सामने अप्चुनौती है तो घटनाओं के खुलासा करने की क्योंकि नए कानूनों में साक्ष संकलन के लिए डिजिटल एविडेंस पर ज्यादा फोकस किया गया है साथ ही पुलिस के पास जल्द साथ फॉरंसिक वैन पहुशने वाली है लेकिन इन गाडियों के लिए टेक्नीशन और स्टाफ की कमी दूर करने के लिए अप्चाशन को प्रस्ताव भेजा है जो नए कानून जो पास हुए है एक जुले से लागू हुए है तो उसमें भारतिया नागरिक सुरक्षा आधिनियम पुलिस से अपेक्षा की गई पुलिस के पास अभी देहरादून और रूदरपुर में नाम मात के फॉरेंसिक लैब और विशेशक्य है इनमें अधिकतर काम आउट्सोर्ट से होता है अब नए कानूनों को देखते हुए नए विशेशक्यों की ज़रत महसूस की जा रही है जिसे देख पुलिस मुख्याले ने ग्रविभाग को इससे सम्मंधित प्रस्ताव भेजा है यूरो रिपॉर्ट न रहे हैं रामडगर के तराई वश्चमी वनविफाग में फॉर्ट जोन जंगल सफारी घूमने कए प्रेट्चकों को भी इस बार बारिश में फसना पड़ा था बारिश के कारण जंगल में पानी भरने लगा जिसके कारण कई गारीं सड़क पर थस गई जिनको बारिश कम ह पर वापस बुला लिया गया था है कि अभी तो प्लान ये है कि इस समय जो हमारा डे विजिट था और नाइट इस्टे था वो इसलिए बंद किया गया क्यूंकि अंदर रोड्स की हालत बड़ी खराब हो गई है और जो मालदन से हमारे फांटो गेट तक जाने वाले रोड भी सेसकर वह बहुत खराब हालत में तो इसलिए उसको पर उसको रिपेर करने का और उसको ठीक करने का प्रयाश सेल रहा है वह जैसे ठीक होगा उसके बाद में खोलेंगे लेकिन अभी तक तो यह उमिद है कि पहले अक्टूबर से हम जो उनको खोलने की सिति में होगे मसूरी वे भगवान जगरनात की रथयात्रा धुमधाम से निकाली गई सुन्दर रत पर से जाकर भगवान श्रीकृष्ण भाई बलराम और बहन सुभद्रा को शहरती स्याक कराए गई इस दौरान यात्रा रत को भगतों ने हातों से खींचा रास्ते भर भगवाद की जैकारे और जुटे हो लोगों का जठ्था चलता रहा रत यात्रा से पहले जगरनात मंदर ने इस नाम के बाद जगरनात का रिशुप भी किया गया उनकी विशेश आफ्ति विताली ते आ पिननात की नाम से जाना जाता है